नमस्कार, मैं विवेक कुमार राय, inkhabar में आपका स्वागत है। कल 4 सितंबर को भारत और नेपाल के बीच मुकाबला खेला जाएगा, लेकिन उस मुकाबले से पहले भारत के लिए अच्छी खबर नहीं है। जसप्रीत बुमराह तेज गेंदबाज जो लगभग चोट के एक साल बाद भारतीय टीम में वापस किए थे, वो जो है कि स्वदेश लौट आए हैं। खबर ये आ रही है कि वो निजी कारण से जो है कि मुंबई लौटे हुए हैं। आगे के लिए मैचों के लिए वो भारत के लिए सुपर 4 के लिए उपलब्ध रहेंगे, लेकिन कल जो नेपाल के साथ मैच भारत खेलेगा उसमें बुमराह जो है कि नहीं खेल पाएंगे। आपको बता दें, काफी चोट लगने के एक साल बाद भारत टीम में वापसी करने वाले बुमराह आयरलैंड दौरे पर गए थे। वहां पे उन्होंने 3 T20 मैचों सीरीज की जो है कप्तानी भी की थी और अच्छी फॉर्म में मतलब लय में दिखे थे। वहां पे आयरलैंड के बल्लेबाजों को पवेलियन भेजने का काम किया था। आपको बता दें, भारत एशिया कप में पाकिस्तान के साथ मैच खेला था जो कि वो बारिश के कारण रद्द हो गया था। भारतीय जो टॉप ऑर्डर थे वो पूरी तरीके से ध्वस्त हो गए। ईशान किशन और हार्दिक पांड्या की वजह से भारतीय टीम अपनी लाज बचा पाई। स्कोर बोर्ड पे 266 रन का लक्ष्य जो है कि खड़ा किया था, लेकिन बारिश की वजह से पाकिस्तान की पारी शुरू नहीं हुई और दोनों टीमों को एक एक अंक मिल गए हैं। आपको इसमें बता देते हैं कि सुपर 4 के लिए पाकिस्तान की टीम क्वालिफाई कर गई है, यानी पाकिस्तान के पास इस समय 3 अंक है। पाकिस्तान ने अपने पहले मैच में नेपाल को हराया था 238 रनों से। अब पाकिस्तान और भारत का मैच रद्द होने की वजह से एक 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 दोनों टीमों को मिल गए, यानी पाकिस्तान के 3 अंक हैं, वहीं भारत के 1 अंक है, नेपाल का अभी कोई अंक नहीं है। यानी भारत और नेपाल के बीच जो कल मैच खेला जाएगा, स्थानीय मौसम विभाग के अनुसार कल भी बारिश होने की जो है कि आशंका है। अगर बारिश होता है, अगर मैच नहीं होता है तो दोनों टीमों को एक एक अंक मिल जाएंगे, तो भारतीय टीम के इस तरह से 2 अंक हो जाएंगे। भारतीय टीम भी सुपर 4 के लिए क्वालिफाई कर जाएगी। और एक आज और अपडेट दे देते हैं आपको, एशिया कप में बांग्लादेश और अफगानिस्तान के बीच मैच खेला जा रहा है। बांग्लादेश ने पहले टॉस जीतकर बल्लेबाजी करने का फैसला किया था। बहुत ही शानदार बल्लेबाजी की, 5 विकेट के नुकसान पर 334 रन बनाए। आपको बता दें, mehndi hasan 112 रन बनाए और shanto जो है कि 104 रन बनाए। वहीं बांग्लादेश की टीम 20 ओवर का खेल अभी अफगानिस्तान की टीम 20 ओवर का खेल खत्म हो चुकी है और 2 विकेट के नुकसान पर 86 रन बनाई हुई है। यानी इस मैच को जीतने के लिए अफगानिस्तान को अभी भी जद्दोजहद करनी है। यानी करंट रन रेट उसका जो है कि 4.25 के करीब चल रहा है और रिक्वायर्ड रन रेट जो है वो 8 के ऊपर चला गया है। इस तरह से अगर अफगानिस्तान को मैच जीतना है तो बल्लेबाजों को तेज बल्लेबाजी करनी होगी।